Once again welcome to another video. मैं हूं पीके वैद्य, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आप लोगों को मैंने चौंतीस प्रश्न पत्रों को जो है सॉल्व करा दिया है। पैंतीस नंबर प्रश्न पत्र इस वीडियो में देखेंगे। चैनल पे आए हुए नए मेहमान हैं तो सभी लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही महत्वपूर्ण ज्ञानवर्धक ब्यूटीफुल वीडियोस देखने के लिए। जो लोग नए जुड़ रहे हैं कमेंट बॉक्स में जय हिंद लिख देंगे। और सभी लोग मैं आशा करता हूं कि अपना जो है पेट एग्ज़ाम का एडमिट कार्ड निकाल लिए होंगे और उसकी तैयारी अपना जो है देख लेंगे कि आप लोगों का सेंटर कहाँ कैसे गया हुआ है। किन लोगों का सेंटर जो है, कुछ लोगों का सीतापुर गया है, कुछ लोगों का लखीमपुर खीरी गया है, कुछ लोग बस्ती गया है, कुछ लोग गोंडा गया है। तो जहाँ जिसका गया है सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे अपना अपना सेंटर कहाँ गया हुआ है। और सभी लोग तैयारी को और तेज़ कर दीजिए क्योंकि परीक्षा आपकी जो है बहुत आसान नहीं होने वाली है, बहुत टफ परीक्षा एग्ज़ाम आपका होने वाला है। और जो लोग तैयारी में अभी नहीं जुटे हैं लगातार जुट जाइए, जो बचा हुआ समय है उसको सार्थक कर लीजिए और अपना बढ़िया सा स्कोर तैयार कर लीजिए। इस प्रश्न पत्र में से कम से कम आपको पाँच छः प्रश्न देखने को मिलेंगे, मैं आशा करता हूँ। इसमें आपको मैं थर्टी सेवन प्रश्न कराऊंगा, महत्वपूर्ण वीडियो होगा। तो आइए प्रश्न नंबर एक को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि इसका क्या विकल्प सही होगा। प्रश्न नंबर एक देखिए, असत्य फल मतलब फॉल्स फ्रूट उत्पन्न होता है, किससे होता है? इसका जो है विकल्प ये सही होगा, पुष्प कर्म, कर्म से जो है होता है। प्रश्न नंबर दो देखेंगे, सत्य फल माने ट्रू फ्रूट उत्पन्न होता है। इसका सीधा सा जो विपरीत दिया है असत्य और सत्य दोनों में कंफ्यूजन हो जाती है, तो इसका भी विकल्प सही होगा, अंडाशय से होगा। क्या होगा? अंडाशय से इसकी जो है उत्पत्ति होगी। नंबर तीन देखेंगे, इसमें दिया है कि कार्निया मानव शरीर के किस अंग का भाग है। प्रश्न नंबर तीन का विकल्प नंबर सी सही होगा, नेत्र का भाग है। प्रश्न नंबर चार देखेंगे, घेंघा रोग किसकी कमी से होता है? घेंघा रोग किसकी कमी से होता है? प्रश्न नंबर चार का विकल्प नंबर ये सही होगा, आयोडीन की कमी से। प्रश्न नंबर पाँच देखेंगे, नेत्रदान में दाता के आंख का कौन सा भाग प्रत्यारोपित किया जाता है? जब नेत्रदान कोई व्यक्ति करता है तो कौन सा भाग उसका जो है आंख में प्रत्यारोपित किया जाता है? प्रश्न नंबर पाँच का विकल्प नंबर ये सही होगा, कार्निया जो होता है इसको प्रत्यारोपित करते हैं। प्रश्न नंबर छः देखेंगे, छः नंबर प्रश्न में दिया है कि किस मानव अंग में सर्वाधिक कोलेस्ट्रॉल उत्पादित होता है। प्रश्न नंबर छठवें का विकल्प ये सही होगा, यानी यकृत में, लीवर में जो है सर्वाधिक कोलेस्ट्रॉल उत्पादित होता है। प्रश्न नंबर सात देखेंगे, इसमें दिया है ऑप्थाल्मिक संबंधित है, किससे संबंधित है? तो इसमें विकल्प दिया है नाक से, मुंह से, जीभ से, आंख से। सातवें का डी विकल्प सही होगा, आंख से संबंधित होगा। प्रश्न नंबर आठ देखेंगे, मशरूम में बहुतायत में मिलता है। आठवें का ये विकल्प सही होगा, प्रोटीन मिलता है। प्रश्न नंबर नौ देखेंगे, अधिकतम शाकाहारी प्रोटीन पाए जाते हैं। नौवें का बी विकल्प सही होगा, दालों से पाए जाते हैं। प्रश्न नंबर दस देखेंगे, तंबाकू में पाया जाने वाला रसायन है। तंबाकू में पाया जाने वाला रसायन है। दसवें का विकल्प बी सही होगा, निकोटिन। प्रश्न नंबर ग्यारह देखेंगे, कौन सा विटामिन यकृत में संचित किया जाता है? ग्यारह का ये होगा विटामिन ये होगा। प्रश्न नंबर बारह देखेंगे, मानव शरीर के किस अंग में हड्डियों की संख्या सर्वाधिक है? मानव शरीर के किस अंग में हड्डियों की संख्या सर्वाधिक है? बारह नंबर प्रश्न का ये विकल्प सही होगा, उंगलियों में हड्डियों की संख्या जो है सर्वाधिक होती है। प्रश्न नंबर तेरह देखेंगे, तेरह नंबर प्रश्न में दिया हुआ है, नेत्र गोलक किस सेट द्वारा चालित होता है? नेत्र गोलक किस सेट द्वारा चालित होता है? तो इसमें जो विकल्प दिया है उसका आप लोग देख के बताएंगे कि किसके द्वारा जो है चालित होता है, आप लोग बता देंगे विद्यार्थी। इसमें जो दो विकल्प दिया है, चौ तेरह नंबर प्रश्न का बी विकल्प वही आपका जो है सही होगा। तो बी विकल्प में क्या उत्तर दिया है आप लोग देख लेंगे। इसमें दिया है छः मांसपेशियों के, बी विकल्प में क्या दिया है, छः मांसपेशियों का, यही आपका विकल्प सही होगा। प्रश्न नंबर चौदह देखेंगे विद्यार्थी, चौदह नंबर प्रश्न में दिया है कि क्वाशियोरकर तथा मारासामस बीमारी किसकी कमी के कारण होता है? प्रश्न नंबर चौदह में कौन सा विकल्प सही होगा विद्यार्थी बताएंगे आप लोग। तो चौदह में दिया हुआ विकल्प है कैलोरी, क्लोरीन, प्रोटीन और फास्फोरस। चौदह नंबर का कौन सा विकल्प सही होगा? सी सही होगा, यानी कि प्रोटीन होता है। प्रश्न नंबर पंद्रह दिया है डायबिटीज यानी मधुमेह का कारण होता है। प्रश्न नंबर पंद्रह का होता है इंसुलिन की कमी हो जाती है तो मधुमेह रोग हो जाता है। प्रश्न नंबर सोलह देखेंगे, खून का थक्का किस विटामिन की कमी के कारण बनता है? खून का थक्का किस विटामिन की कमी के कारण बनता है? सोलह का बी होगा विटामिन के। प्रश्न नंबर सत्रह देखेंगे, सबसे अधिक लोहा पाया जाता है। सबसे अधिक लोहा पाया जाता है किसमें पाया जाता है आप लोग बता देंगे। प्रश्न नंबर सत्रह में विकल्प दिया है अंडे में, हरी सब्जी में, दूध में, सेब में। तो सत्रह का बी विकल्प सही होगा, हरी सब्जियों में जो है सबसे ज़्यादा लोहा पाया जाता है। प्रश्न नंबर अट्ठारह देखेंगे, एलर्जी प्रतिक्रिया के कारण उत्पन्न रोग है। एलर्जी की प्रतिक्रिया के कारण उत्पन्न होने वाला रोग कौन सा होगा? दमा दिया है, अनीमिया, हीमोफीलिया, और पोलियो कौन सी बीमारी हो जाएगी बता देंगे भैया। अट्ठारह नंबर प्रश्न का बी विकल्प, ये विकल्प सही होगा, दमा रोग हो जाएगा, एलर्जी की प्रतिक्रिया के कारण उत्पन्न होने वाला रोग। इस देखेंगे एंटीऑक्सीडेंट का इंजेक्शन किसकी रोकथाम के लिए दिया जाता है? एंटीऑक्सीडेंट का इंजेक्शन किसकी रोकथाम के लिए दिया जाता है? उन्नीस का ये विकल्प सही होगा, टिटनेस। टिटनेस जो होता है उसकी रोकथाम के लिए इसे दिया जाता है, महत्वपूर्ण होगा। प्रश्न नंबर बीस देखेंगे विद्यार्थी, प्रश्न नंबर बीस में दिया है कौन सा रोग ठीक नहीं किया जा सकता है? कौन सा रोग ठीक नहीं किया जा सकता है बता देंगे आप लोग विद्यार्थी। बीसवें का कौन सा सही होगा? बीस नंबर प्रश्न का ये विकल्प सही होगा, कलर ब्लाइंडनेस यानी अंधापन जो है रोग को ठीक नहीं किया जा सकता है। विडाल टेस्ट का उपयोग किसकी संभावना की जांच के लिए किया जाता है? विडाल टेस्ट होता है कौन सी बीमारी की संभावना की जांच के लिए इसको जो है कराया जाता है। प्रश्न नंबर इक्कीस का विकल्प बी सही होगा, टाइफाइड बुखार होगा तो विडाल टेस्ट कराया जाता है। प्रश्न नंबर बाईस देखेंगे, स्टिग्मेटिज्म की एक बीमारी है, किसकी बीमारी है? बाईस नंबर प्रश्न का बी विकल्प सही होगा, आँखों की बीमारी है। प्रश्न नंबर तेईस देखेंगे, इसमें दिया हुआ है चेचक के टीके की खोज सर्वप्रथम किसने किया था? ट्वेंटी थ्री नंबर प्रश्न का सी विकल्प सही होगा, एडवर्ड जेनर। एडवर्ड जेनर नामक जो वैज्ञानिक थे उन्होंने जो है इसकी खोज किया था। प्रश्न नंबर चौबीस देखेंगे, महत्वपूर्ण होगा, मवेशियों में आर्गोटिज्म रोग होता है। मवेशियों में आर्गोटिज्म रोग होता है, किसके कारण होता है, क्या इसके फैक्टर होते हैं? ट्वेंटी फोर का विकल्प आपका सी सही होगा, कवकों के द्वारा होता है। प्रश्न नंबर ट्वेंटी फाइव देखेंगे, इसमें दिया है ट्वेंटी फाइव नंबर प्रश्न में ओ आर टी किसके रोगोपचार से संबंध है? तो विकल्प दिया है आरक्तता, बी विकल्प है बेरी बेरी, सी विकल्प है कैंसर और डी विकल्प है अतिसार। पच्चीस नंबर प्रश्न का डी विकल्प सही होगा, यानी कि अतिसार की जो बीमारी होती है इससे संबंध रखता है। प्रश्न नंबर ट्वेंटी सिक्स देखेंगे, एच आई वी संबंधित है, एच आई वी संबंधित है। ट्वेंटी सिक्स का डी विकल्प सही होगा, यानी कि एड्स से एच आई वी को जो है संबंध रखना रखा गया है। निमोनिया किस रोग को प्रभावित करता है?
निमोनिया किस अंग को प्रभावित करता है? ट्वेंटी सेवन का ये विकल्प सही होगा, फेफड़े को ये प्रभावित कर देता है, यानी निमोनिया आपके फेफड़े को खराब कर देता है। निमोनिया किसके कारण होता है? ट्वेंटी एट निमोनिया किसके कारण होता है? ट्वेंटी एट का ये विकल्प सही होगा, बैक्टीरिया। ट्वेंटी नाइन का देखेंगे, रिकेट्स एक बीमारी है। ट्वेंटी नाइन का कौन सा विकल्प सही होगा? रिकेट्स एक बीमारी है। ट्वेंटी नाइन बोले तो आपका भी विकल्प सही होगा, हड्डियों की। रिकेट्स एक हड्डियों की बीमारी होगी, नोट कर लेंगे आप लोग। प्रश्न नंबर तीस देखेंगे, किसके इलाज में कीमोथेरेपी उपयोग किया जाता है? कीमोथेरेपी का उपयोग किसके इलाज में करते हैं? प्रश्न नंबर तीस का विकल्प ये सही होगा, कैंसर। कैंसर की बीमारी में कीमोथेरेपी का प्रयोग किया जाता है विद्यार्थी। प्रश्न नंबर थर्टी वन देखेंगे, स्पॉन्डलाइटिस बीमारी किससे प्रभावित करती है? स्पॉन्डलाइटिस जो बीमारी है ये किसे प्रभावित करती है? तो ये मेरुदंड जो होता है उसे प्रभावित कर देती है, यानी कि उसे खराब कर देती है। प्रश्न नंबर थर्टी टू देखेंगे, एथलीट फुट बीमारी जो रोग है किससे होता है? एथलीट फुट जो रोग है ये किसके कारण होता है? थर्टी टू का कौन सा विकल्प सही होगा? थर्टी टू का बी विकल्प सही होगा, फंगस से होता है ये बीमारी। प्रश्न नंबर थर्टी थ्री देखेंगे, टिटनेस रोग किस जीवाणु से होता है? टिटनेस बीमारी किस जीवाणु से होता है? तो इसका विकल्प सी सही होगा, क्लोस्ट्रीडियम टिटनेई के जो है के कारण जो है होता है, नोट कर लेंगे। प्रश्न नंबर थर्टी फोर देखेंगे, प्रश्न नंबर थर्टी फोर में दिया है कि टिटनेस की बीमारी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? चौंतीस नंबर प्रश्न का कौन सा विकल्प सही होगा बताएंगे विद्यार्थी। तो चौंतीस नंबर प्रश्न का विकल्प सही होगा लाग्स जो होता है, लाग्स जो इसे अन्य नाम से जाना जाता है। प्रश्न नंबर थर्टी फाइव देखेंगे, सर्वप्रथम जीवाणु का पता लगाया। जीवाणु के पता सर्वप्रथम किसने लगाया था, किसने खोजा था? थर्टी फाइव का कौन सा विकल्प सही होगा? बी विकल्प सही होगा। ल्यूवेनहॉक नामक वैज्ञानिक जो थे उन्होंने सर्वप्रथम जीवाणु की खोज किया था। प्रश्न नंबर थर्टी सिक्स देखेंगे, लॉ ऑफ फ्लोटिंग सिद्धांत की खोज किसने किया? लॉ ऑफ फ्लोटिंग सिद्धांत की खोज किसने किया? थर्टी सिक्स का डी विकल्प सही होगा, आर्किमिडीज। आर्किमिडीज नामक जो वैज्ञानिक थे उन्होंने इसको खोजा था। प्रश्न नंबर थर्टी सेवन आज की वीडियो का अंतिम प्रश्न है। प्रश्न नंबर थर्टी सेवन दिया, जीव विज्ञान का जनक कहा जाता है। जीव विज्ञान का जनक कहा जाता है अरस्तु को कहा जाता है। इम्पोर्टेंट होगा। इस तरह आज हमने आपको थर्टी फाइव प्रश्नों, थर्टी सेवन प्रश्नों को इस वीडियो में कराया है। नेक्स्ट वीडियो में इससे आगे कराऊंगा। तो आप लोग चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।